Hello friends, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे, मज़े में होंगे और पॉजिटिव फील कर रहे होंगे। आपको हमेशा पॉजिटिव फील करना है क्योंकि एक पॉजिटिव आपकी लाइफ में सौ गुना पॉजिटिविटी अट्रैक्ट करता है, राइट। और आज के इस वीडियो में हम देखेंगे आपके पर्सन की current feelings आपके लिए इस वक्त क्या सोच रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं, और अगले छत्तीस घंटों के एनर्जीज भी चेक करेंगे। अगले छत्तीस घंटों में इनकी एनर्जीज में क्या चेंजेस आते हैं और क्या इनका एक्शन आ सकता है आपको, और अगर कुछ बातचीत होती है आप दोनों में तो क्या हो सकती है, ठीक है। एंड में आपके लिए एंजल गाइडेंस भी देखेंगे। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वक्त इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, लाइक करने से एनर्जीज एक्सचेंज हो जाती है। अगर आपको आपकी Personal Reading करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हो, वहाँ पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी कॉल कैसे बुक करने हैं, ठीक है। Angels crystals, bracelet, crystal tree या क्रिस्टल्स के जो भी प्रोडक्ट्स लेने हैं सेम नंबर पे कॉन्टैक्ट करना है, ठीक है। गाइड करिए यूनिवर्स। मेरे व्यूअर्स के पार्टनर की current feelings मेरे व्यूअर्स के लिए क्या है, इनके पार्टनर की current feelings, इनके पार्टनर की current feelings मेरे व्यूअर्स के लिए क्या है, इस वक्त क्या सोच रहे हैं। थ्री ऑफ कप्स के एनर्जीज है, वाओ, पहला ही कार्ड इतना positive. King of cups, wow, magician, very nice. और बताइए इनके पर्सन की करंट एनर्जीज। सिक्स ऑफ वैंड्स, इनके पार्टनर की current energies. King of swords, okay. अगले छत्तीस घंटे इनके पार्टनर किस एनर्जीज में रहेंगे, अगले छत्तीस घंटे इनके पार्टनर किस एनर्जीज में रहेंगे, अगले छत्तीस घंटों के energies. Ace of cups, four of wands, knight of swords. Magician आया यहाँ पे, ऑल एलिमेंट्स को शो करता है, तो रीडिंग सबके लिए आई है, ठीक है। गाइड करिए यूनिवर्स, इन कार्ड्स को क्लैरिफाई करें। Okay, seven of pentacles, three of cups, seven of pentacles, king of pentacles, eight of pentacles, magician, page of pentacles, six of wands, ten of cups, king of swords, the moon, ace of cups, six of pentacles, four of wands, three of pentacles, knight of swords, two of wands. Bottom में यहाँ पे किंग ऑफ कप्स के एनर्जीज। तो यस, आपके पर्सन देखिए प्यार तो आपसे बहुत करते हैं, true genuine love, true attraction. Even ये पर्सन करंट में बहुत ज़्यादा नाराज है कि आपने ये मान लिया कि ये पर्सन आपसे प्यार नहीं करते, ये पर्सन चीटर है, धोखेबाज है, इसको तो सिर्फ अपनी ज़िंदगी की पड़ी है, आपकी कुछ नहीं पड़ी, आपने ये मान लिया है। इस बात का आपके पर्सन को बहुत बुरा लग रहा है, ठीक है। ये बहुत कुछ कहना चाहते हैं आपको, आकर चिल्लाना चाहते हैं, चीख चीख कर आपको बताना चाहते हैं कि ये पर्सन आपसे बहुत प्यार करते हैं, नहीं जी पा रहे आपके बिना, लेकिन इस पर्सन के पास आपको इस वक्त कहने के लिए इनकी ज़बान पर इनको वर्ड्स नहीं है कि किन लफ्जों में आपको अपना प्यार एक्सप्लेन करे, आप ये किन लफ्जों में आपको अपना प्यार एक्सप्रेस करे, इनको समझ में नहीं आ रहा, ठीक है। थ्री ऑफ कप्स की एनर्जीज है, दिल से इस रिश्ते में फ्रेश स्टार्ट चाहते हैं, सेलिब्रेशन चाहते हैं, लेकिन इनको लगता है कि आपको इनका प्यार अब दिखाई नहीं देता। आपने बहुत गलत समझा है इस पर्सन को, आपने इनके प्यार का हमेशा गलत ही मतलब निकाला है। आप अपने हिसाब से इस पर्सन की बातों का मतलब निकालते हो, इनके एक्शंस का मतलब निकालते हो, ये जो भी कहते हैं आप बस वही बातें पकड़ते हो जो आपको इस पर्सन से झगड़ा करने के लिए मोटिवेट करे। आप इस पर्सन के प्यार को देख ही नहीं पाते हो, ऐसा इनको करंट में लग रहा है, ठीक है। मिसिंग एनर्जीज है, इवन ये पर्सन इस वक्त भी आपसे बात करना चाहते हैं, दिल से इस रिश्ते में एफर्ट्स लगाने के लिए रेडी है, आपको स्टेबिलिटी देना चाहते हैं, लेकिन ये मिराकल का वेट कर रहे हैं। मिराकल आपको ये प्रूव करना कि ये पर्सन आपसे शादी करने के लिए रेडी है। अगर ये third party situation में फंसे हुए हैं, अगर आपके ये थर्ड पार्टी जो आपके रिश्ते में इतना जहर घोलती है, आपके पर्सन के कान भरती है, आपके खिलाफ करने की कोशिश करती है, और आपके पर्सन चाहे कितनी भी कोशिश करे आपके लिए कुछ अच्छा बोलने की, इनकी बातें सुनी नहीं जाती है। तो आपके पर्सन ये मिराकल चाह रहे, मैनिफेस्ट कर रहे हैं कि ये ये लोग खुद आपके पर्सन को आपको, ये लोग खुद इनको पुश करे आपकी तरफ, ये लोग इनसे तंग हो जाए और ये इनको खुद कहे कि तू निकल जा यहाँ से, तुझे जहाँ जाना है तो जहाँ, तुझे जहाँ जाना है तू जा सकता है, बस हमें तंग करना बंद कर। आपके पर्सन करंट में अपने घर वालों को तंग करते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि ये लोग इनको आज भी परमिशन नहीं दे रहे हैं। तो अगर इनको परमिशन नहीं देना है तो कोई बात नहीं, ये आपके साथ रह लेंगे या अपना नया आशियाना आपके साथ कहीं और बना लेंगे, लेकिन यहाँ से इनको जाने के लिए परमिशन मिले तो, तो आपके पर्सन करंट में वो मिराकल हासिल करने में लगे हुए हैं, वो मैनिफेस्ट कर रहे हैं, वो जैसा सोच रहे हैं वैसे ही होना चाहिए, क्योंकि करंट में भी थर्ड पार्टी ऑब्स्टेकल्स बहुत पावरफुल है और आपके पर्सन के ऊपर कंट्रोल करे बैठे हुए हैं और आपके पर्सन ने डिसाइड कर लिया है कि अब चाहे जो हो जाए, अब थर्ड पार्टी की बातें नहीं सुननी है, अब इनको आपसे शादी करनी है, आपके साथ लॉन्ग लाइफ तक रहना है, या आपके साथ बच्चे देखते हैं, या आपके साथ ढेर सारी खुशियां मैनिफेस्ट करते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। इस वक्त आपके पर्सन अपनी फैमिली प्रॉब्लम को सॉल्व करने में लगे हुआ है और ये प्रॉब्लम ऐसी है और ये प्रॉब्लम ऐसी है कि आपके पर्सन चाहे कुछ भी करे, ये इतने आसानी से ये लोग मानते नहीं हैं, ठीक है। आपके पर्सन को, आपके पर्सन को जैसे कि जलील किया जाता है, गाली गलौज की जाती है, हो सकता है कि इनके ऊपर हाथ भी उठाते हैं इनको वहां पर रोकने के लिए। और अगर आपके पर्सन मैरिड है थर्ड पार्टी से, तो थर्ड पार्टी से तो मतलब आपके पर्सन की बिल्कुल भी इज्जत होती ही नहीं है, लेकिन फोर्सफुली इनको कुछ ना कुछ ऐसे वास्ता देकर, अपने घर वालों का डर दिखाकर, बच्चों का डर दिखाकर आपके पर्सन के ऊपर कंट्रोल किया जा रहा है। तो आपके पर्सन इन सब एनर्जी से अब थक चुके हैं, अब इनका प्लानिंग हो चुका है कि चाहे जो हो जाए, अब इन लोगों से पीछा छुड़वाना है। ये करंट में आपके पर्सन की सोच है, ठीक है। यही सोच अगर अगले 36 घंटों के एनर्जीज में देखूं, इनके इमोशंस आपके लिए भी उतने ही रहेंगे जो कि अपने घर वालों के लिए है।
ये करंट में सोच रहे कि घर वालों के साथ ऐसे करूँगा वैसे करूँगा, इनकी तो बातें ही नहीं मानूँगा। और ये जो बगावत करने के बारे में सोच रहे अपने घर वालों से, ये बगावत वाली एनर्जीज इनके घर वालों को फील होती है। अगले 36 घंटों में इनके घर वालों को और ज़्यादा फील होगा कि पता नहीं ये बदल गया है, पता नहीं ऐसा क्यों कर रहा है, इसे क्या हुआ, इसका दिमाग तो खराब नहीं हुआ। ये नोटिस कर पाएँगे इनके घर वाले और सडनली इनके घर वालों का रंग बदल जाएगा। सडनली इनके घर वाले इनसे अच्छा सा बिहेवियर, अच्छे से बिहेवियर करना स्टार्ट करेंगे, इनकी और ज़्यादा केयर करना स्टार्ट करेंगे, इनको प्यार और ज़्यादा शो करने की कोशिश करेंगे। और ये जो कंट्रोल करते हैं, फोर्सफुली इनको रोक कर रखते हैं, इनके ऊपर हाथ उठाते हैं, तो अगले 36 घंटों में इस एनर्जी से आपके पर्सन बचेंगे। मतलब ऐसा इनके साथ कुछ नहीं होगा और इनके इमोशंस फिर से जाग जाएंगे, अपने घर वालों के लिए भी और आपके लिए भी। और ये टेंशन में आ जाएंगे कि ये इतना पॉजिटिव होते हैं आपके लिए, इवन ये अपने घर वालों से बगावत तक करते हैं और फिर भी इनके घर वाले फिर से इनका माइंड डिस्टर्ब कर लेते हैं, फिर से इनको अपनी तरफ खींच लेते हैं। आखिर ऐसा क्यों हो रहा है इनके साथ? इस तरह से आपके पर्सन स्ट्रेस टेंशन में आ जाएंगे। अगले 36 घंटों में आपको लेकर इतना पॉजिटिव होने के बावजूद अभी भी पॉजिटिव है और अगले 36 घंटों में भी आपके पर्सन के माइंड में शादी की बात रहेगी। अगर आप देखोगे यहाँ पे भी सिक्स ऑफ हैंड्स की एनर्जीज है जो कि शादी को बता रहा है, इस रिलेशनशिप में सक्सेस को बता रहा है और अगले 36 घंटों में भी फोर ऑफ हैंड्स की एनर्जी शादी को ही बता रहा है, ठीक है। दिल से reunion करना है, आपसे बात करना, आपसे मिलना है, लेकिन इनको पता है कि इनके घर वाले इतने आसानी से इनको वहां से निकलने नहीं देंगे। तो आपके पर्सन तो आपको लेकर करंट में भी पॉजिटिव है, अगले 36 घंटों में भी बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है, लेकिन ये अपने घर वालों की इमोशनल ब्लैकमेलिंग की वजह से रुक जाएंगे। इनको बार बार वास्ता दिया जाएगा, बार बार इनको प्यार याद दिलाया जाएगा, इनको जैसे कि इनकी केयर या तो जैसे कि इन्होंने नहीं, अगर ये, अगर ये इनके माँ बाप है तो बचपन से इतना प्यार से इनको संभाला है और अब ये बड़े हो गए तो इनको अपने माँ बाप की कुछ नहीं पड़ी है, ऐसा बोला जाएगा। और अगर ये शादीशुदा है तो इनको अपने बच्चों का वास्ता दिया जाएगा। तो इमोशनली आपके पर्सन टूटेंगे अगले 36 घंटों में और यही एक रीजन रहेगा कि इनको बार बार अपना डिसीजन चेंज करना पड़ेगा। डिसीजन मेकिंग प्रॉब्लम रहेगी इस पर्सन को आपके पास आने को लेकर कि आए कि नहीं आए, आखिर आपको अपनाए तो कैसे अपनाए, आखिर ये थर्ड पार्टीज को समझाए तो कैसे समझाए, ठीक है। बहुत ज़्यादा टेंशन में रहेंगे आपके पर्सन और आपका दिल से इंतजार करते हुए दिखाई दे रहे हैं। मतलब कि यहाँ पे आपके पर्सन इन लोगों में, इनके झूठे प्यार में, इनके प्यार के दिखावे में ये अकेले सिर्फ फंसे हुए हैं और इनका दम घुट रहा है यहाँ पर। और ये चाह रहे कि इस एनर्जी से निकलने के लिए आप इनको हेल्प करो। आपके साइड से इनको कुछ तो मूवमेंट दिखाई देनी चाहिए कि जिनसे इनकी पावर बढ़े, कि आप इनको आज भी सपोर्ट करने के लिए रेडी हो, आप इनको समझने की कोशिश कर सकते हो, क्योंकि इनको करंट में आपके साइड से बहुत ज़्यादा नाराज़गी दिखाई दे रही है, ठीक है। इनको लग रहा है कि अगर ये अपने घर वालों के अपोजिट नहीं जाएंगे तो आप इनको माफ़ नहीं करोगे और इवन आप इनको अब अपनी ज़िंदगी में एंटरटेन भी नहीं करोगे, ठीक है।
तो अगले 36 घंटों में आपके पर्सन का बहुत दिल करेगा आपसे बात करने का, लेकिन ये एक्शन लेते लेते रुक जाएँगे। इनको डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम होगा एक्शन लेने को लेकर, और आप ही का वेट करते रहेंगे कि आप इनसे बात करो, आप इनसे बात करो, ठीक है। और अगर इन्होंने आपको हर सोशल मीडिया साइट पे ब्लॉक कर कर रखा है, आपका नंबर, मैसेज सब कुछ ब्लॉक है, फिर ये पर्सन जो कि अपना प्लानिंग बनाएँगे कि आखिर ये आपके पास आए तो आए कैसे, कब आए, और ओवर थिंकिंग में रहेंगे बहुत ज़्यादा, ठीक है। लेकिन माइंड में सिर्फ यही है आप हो और आपकी तरफ फोकस्ड है और आपके पास ही आना है। ये इनके दिल दिमाग सबकॉन्शियस माइंड में 24/7 चलेगा अगले 36 घंटों में, ठीक है। गाइड करो यूनिवर्स। ये इस वक्त मेरे व्यूअर्स से अगर कुछ बात करना चाहेंगे तो क्या बात करेंगे, ये इस वक्त कुछ कहना चाहेंगे तो क्या कहेंगे? वो आपको कहेंगे इन्होंने जो सेल्फिशनेस दिखाई थी जब आपसे मूव ऑन करके गए थे, इन्होंने जब आपको चीट किया था, आज उनको उस बात के ऊपर बहुत ज़्यादा नींद आ रही है, बहुत ज़्यादा पछतावा हो रहा है, गिल्ट है बहुत। अपनी एनर्जी जो माइंड गेम इन्होंने आपके लिए खेला था, उस माइंड गेम में इस उस माइंड गेम में ये पर्सन खुद ही फंस चुके हैं। या आपको रुला या आपको रुलाने के लिए गए, इन्होंने आपको रोता छोड़ दिया और करंट में ये पर्सन खुद रो रहे हैं अपनी जिंदगी में अपनी सेल्फिशनेस की वजह से। बहुत दिमाग चलाने के बाद इस पर्सन ने जो कि अब हार मान ली है, ठीक है। अब ये बहुत रो रहे हैं, उन थर्ड पार्टी में फंस कर ये पर्सन बहुत नाराज है। ये मत सोचो कि ये पर्सन आपके बिना खुश है, बस ये बातें आपको बताते नहीं क्योंकि इनको ये बताने में शर्म आती है, ठीक है। ये आपको इस वक्त यही कहना चाहते हैं कि आपके बिना इनके क्या-क्या हालात हो रहे हैं, ये उनकी ज़िंदगी में जो तकलीफें हैं करंट में, ये बताने की हिम्मत इस पर्सन के अंदर नहीं है, इतना कॉन्फिडेंस इनके अंदर नहीं है, ठीक है। गाइड करो यूनिवर्स। इस वक्त मेरे व्यूअर्स को क्या करना चाहिए, इस वक्त मेरे व्यूअर्स को क्या करना चाहिए? इनके पर्सन मेरे व्यूअर्स की तरफ से एक्शन का वेट कर रहे हैं। मेरे व्यूअर्स के लिए गाइडेंस क्या है करंट में? व्हील ऑफ फॉर्चून। कुछ नहीं करना है, इस बात पे भरोसा रखो कि ये पर्सन आपसे बहुत प्यार करते हैं। सिक्स ऑफ कप्स की एनर्जी थी, पास्ट लाइफ कनेक्शन है, कुछ ना पास्ट लाइफ कनेक्शन है, और ये पर्सन जो कि आपके किस्मत में है, आप दोनों एक दूसरे के डेस्टिनी में हो, ठीक है। तो डेस्टिनी आपको मिलाएगी, डिवाइन टाइमिंग पे आपका reunion 100% होगा और बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जीज के साथ reunion होगा, ठीक है। आपकी लव लाइफ में ढेर सारी खुशियाँ बहुत जल्दी एंटर करेगी, ठीक है। गाइड करिए यूनिवर्स। इस वक्त एंजल कार्ड से बताइए हमें कि मेरे व्यूअर्स के लिए एंजल गाइडेंस क्या है। इस वक्त एंजल कार्ड से हमें बताइए मेरे व्यूअर्स के लिए एंजल गाइडेंस क्या है, करंट में मेरे व्यूअर्स के लिए एंजल गाइडेंस क्या है। Free yourself, free yourself, over thinking से बचो, अपने आप को फ्री रखो, इस पर्सन के बारे में सोचना बंद करो, अपने काम पर फोकस रहो, लेट गो कर दीजिए, कुछ भी खुद होकर चेंज करने की कोशिश मत करो, आपके पर्सन खुद एफर्ट्स लगाकर सब कुछ सही करेंगे, ठीक है। आपको सिर्फ अपने काम में बिजी रहना है और कुछ नहीं करना, ना तो इनके लिए सामने से एक्शन लेना है, ना तो बात करनी है। अगर ये आते ही बात करने के लिए तब आप जो कि गुस्से में नहीं, बस प्यार से बात करो और इनकी बातें सुनो कि आपको क्या कहना चाहते हैं, क्योंकि इनके अंदर इतनी हिम्मत नहीं कि इनकी ज़िंदगी की नेगेटिव एनर्जीज आपको बताएं, लेकिन ये कुछ अच्छी बातें आपको ज़रूर बताएंगे जो कि आप दोनों के रिलेशनशिप के reunion के लिए होगी, ठीक है। तो ये आपके लिए एंजल गाइडेंस है। तो यस, यही है रीडिंग। अगर रीडिंग रेजोनेट है वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको आपकी Personal Reading करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहाँ पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी कॉल कैसे बुक करनी है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।